नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, हमें बहुत से व्यूअर्स की हमें फरमाइश आई थी इसे कि इस डिज़ाइन को जो हमने डाला है, इसको हमने ना पर्स में डाला था, Mobile purse में। तो हमें बहुत से व्यूअर्स की हमें फरमाइश आई कि मैम आप इसको अलग से एक बार डिज़ाइन को बनाकर डालिए। तो इस डिज़ाइन को कैसे बनाना है वो हम आपके साथ आज शेयर करेंगे। डिज़ाइन आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, बच्चों के फ्रॉक में इसको डाला जाता है और बटन पट्टी बनाई जाती है, बॉर्डर बनाया जाता है। तो देखिए इस डिज़ाइन को हमने कैसे स्टार्ट करना है। जैसे ही हमने फंदे डाले, हमारा हमारा बॉर्डर बना। बॉर्डर के बाद आपने फर्स्ट सिलाई में क्या करना है, दो सिलाई सिंपल, जिस कलर का बेस बनाना है और जिस कलर का बॉर्डर है उसी कलर से आपने दो सिलाई सिंपल सीधी और उल्टी बनानी है और कुछ नहीं करना है। एक सिलाई सीधी बनानी है, हम थोड़े फंदों में आपको बताएंगे, और दो दो फंदों के मल्टीपल्स के हिसाब से फंदे लेने हैं। जे हमें पूछा गया था कि कितने फंदे लेने हैं, तो हमने दो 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 ऐसे टू टू फंदे लेने हैं। तो जैसे हमने सीधी सिलाई बनाई ऐसे ही हम रॉन्ग साइड भी बना लेंगे उल्टी। ये हमारी रॉन्ग साइड है जहां हम उल्टी बनाएंगे और दो दो कलर, दो सिलाई का डिज़ाइन है और दो दो कलर, एक एक दो सिलाई को हम एक ही कलर से दो सिलाई बनाएंगे, है ना। एक कलर से दो सिलाई, फिर एक कलर से दो सिलाई, फिर एक कलर से दो सिलाई। ये देखिए हमने ना दो सिलाइयाँ बनाई है, ये बेस है नीचे का। जैसे हम डिज़ाइन बॉर्डर के ऊपर स्टार्ट करेंगे तो ऐसे ही करेंगे। अब हम क्या करेंगे, अब हम दूसरा कलर लगाएंगे। तो दूसरे कलर से जिससे हमने फ्लावर बनाना है ना, तो हम ऐसे कर लेंगे, ऐसे एक फंदा बुनेंगे, उसके बाद हम दूसरा फंदा भी बुनेंगे। इसको आप अटैच कर लीजिए, दो, एक फंदा हम और बुनेंगे जब हम डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे। उसके बाद जब डिज़ाइन बनना स्टार्ट होएगा तो आपको समझ आ जाएगी। तो हमने कितने फंदे बुने, एक सिंपल चेन के लिए उतारा और दो फंदे सिंपल बुने। अब हमने ये जो दो सिलाइयाँ बनाई है, इसके एक ते फर्स्ट है, एक सेकंड, दो सिलाइयाँ बनाई है ना, तो इन दोनों के बीच में हमने जहाँ से सिलाई डालनी है और इसको एक बार और दो बार ऐसे सिलाई निकाल के बुनना है। फंदे को बुन लिया, फिर हमने दो फंदे सिंपल बुनने हैं।
उसके बाद फिर नीचे से सिलाई डालनी है और डबल बुनना है ऐसे। ये डबल हम इसलिए बुनते हैं कि हमारा डिज़ाइन इकट्ठा ना हो, मतलब साफ और फिनिशिंग में आए। तो फिर हम दो फंदे बुनेंगे सिंपल। वैसे आप ना ये एक बार में ऐसे अगर ऐसे भी निकाल सकते हैं सिंपल। इसके लिए आपको जब आगे फंदा बुनना है तो बड़े ध्यान से बुनना पड़ेगा ना, तो टाइट ना हो जाए ये फंदा, तो लूज़ रखना पड़ेगा। तो लूज़ रखा नहीं जाता, कईयों से हाथ टाइट होता है, क्योंकि हमारे एक व्यूअर्स ने कहा है कि हमारा हाथ टाइट होता है तो ये इकट्ठा हो रहा है डिज़ाइन। अब दूसरा फंदा बुन लिया, फिर हम ऐसे ही इसी में से एक दो बार निकालेंगे तो लूज़ फंदा बन जाएगा सिंपल जब उतारेंगे। फिर हम दो फंदे बुनेंगे, उसके बाद हम फिर नीचे दो सिलाई नीचे एक फंदा बुनेंगे, ऐसे डबल बार निकाल, ऐसे डबल करेंगे फिर निकालेंगे, ठीक है। लास्ट में भी हमने तीन फंदे रखने हैं, हमारे दो है तो हम एक फंदा बढ़ा लेंगे। जैसे हमारे पास फंदे कम हो तो हम बढ़ा सकते हैं, अगर ज़्यादा चार होते तो हम एक कम कर देते। तो हमने एक फंदा बढ़ा लिया, एक दो और लास्ट वाला फंदा बुन लिया, तो तीन फंदे सिंपल बुने, तीन फंदे फर्स्ट में। ऐसे अपने प्रोजेक्ट में आपने फंदे डालने हैं, जितने फंदे होंगे उसको इस हिसाब से रखना है, लास्ट में तीन और फर्स्ट में तीन। अब आते हैं इस डिज़ाइन की रेड कलर की सेकंड सिलाई में। सेकंड सिलाई में हमने सिंपल फंदा बुना, फिर हमने सिंपल फंदा बुना, तीसरा भी सिंपल बुना, एक तो हमने उतारा चेन के लिए, दो बुने। अब जो हमने ये फंदा डबल बुना था इसको स्लिप करना है, बुनना नहीं है। और दो फंदे हमने सिंपल बुनने हैं, इसको बुनना नहीं है, उतारना है। दो सिंपल, इसको बिना बुने ही उतारना है जो हमने डबल करके बुना था। दो सिंपल स्लिप किया, खोल दिया, दो सिंपल स्लिप करके खोल दिया, दो सिंपल और लास्ट वाला उल्टा। तो हमारे डिज़ाइन की दो सिलाई बन गई है, ठीक है। अब आते हैं वाइट कलर पे। वाइट कलर से हमने क्या करना है, हमने वाइट कलर को स्टार्ट करना है। तो हम फर्स्ट फंदा सिंपल बुनेंगे, फिर एक और फंदा हम सिंपल बुन लेंगे। तो हमारे दो फंदे सिंपल आ गए, पहले हमारे तीन थे, अब दो आ गए, दो फंदे। अब हमने क्या करना है, जे जो हमने नीचे से फंदा लिया है ना, जे वाला और फर्स्ट वाला, दोनों को सिलाई डाल के एक करना है। कर दिया। फिर इसी जो फंदे को हमने पकड़ लेना है, जो जब हम दो का एक करेंगे तो इसी को पकड़ के सेकंड वाले फंदे से दो का एक पीछे को करेंगे, ऐसे।
फिर हम दो का एक करेंगे, निकाला हुआ फंदा और दूसरा, और इसी को पकड़ के पीछे वाले फंदे के साथ दो का पीछे को एक करेंगे। तो हम ऐसे पूरी सिलाई बनाएंगे, जहाँ से फंदा पकड़ लेंगे, पीछे वाले के साथ दो का एक करेंगे, फिर दो फंदे सिंपल सीधे बुनेंगे, इसको पकड़ लेंगे, पीछे को दो का एक करेंगे, दो का एक करेंगे सिंपल, इसको पकड़ेंगे, पीछे वाले फंदे को पीछे से दो का एक करेंगे, लास्ट में दो फंदे हम सिंपल बुनेंगे। तो हमारा ऐसा अभी डिज़ाइन बना है। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे। अब इसकी रॉन्ग साइड जो है हम पूरी उल्टी बुनेंगे, इसमें हमने कोई डिज़ाइन नहीं बनाना है। तो हमारी ये फोर्थ सिलाई है डिज़ाइन की, तो वाइट, तो इसको हम ऐसे सिंपल ही बुन लेंगे। सिंपल बुन ली चौ-, चौथी सिलाई। तो अब हमने इसी चार सिलाई को रिपीट करना है, लेकिन कैसे ये हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे। अब जैसे हमने जहाँ पे डिज़ाइन डाला था तीन फंदे बुन के, अब हमने दो फंदे बुन के इसके बीच में डिज़ाइन डालना है, फिर इसके इन दोनों के बीच में डालना है। तो हम रेड कलर लगाएंगे, तो रेड कलर से हम दो ही फंदे बुनेंगे, एक उतारेंगे एक बुनेंगे। अब इसके साथ हम पहले ही आज दो सिलाइयाँ दिख रही हैं, एक और दो, दो सिलाइयाँ नीचे जाकर इसको डबल बुनेंगे। बुन लिया। अब आज जो बीच वाले फंदे हैं दो, इनको दो सिंपल बुन लिया। फिर इन दो फ-, एक ए, ए फ-, पत्ती है, एक जे है ना, फूल पत्ती। अब इसके दो चीट वाइट के नीचे से डबल बार निकाल लिया। फिर हम बुनेंगे एक दो, ठीक है, फिर इसके नीचे से निकाल लेंगे ऐसे, फिर बुनेंगे दो, एक दो, नीचे से निकाल लेंगे, दो फंदे बुनेंगे, इनके बीच में से बुनेंगे, दो फंदे सिंपल बुनेंगे। अब लास्ट में इसके नीचे में से फंदे निकाल लेंगे डबल करके, और लास्ट में दो फंदे सिंपल बुन लेंगे। अब रेड कलर जब भी वापस आना है, फ्ले-, जो स्लिप किया है फंदा उसको स्लिप करेंगे, इसको स्लिप करेंगे, दो फंदे बुनेंगे, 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 स्लिप करेंगे, स्लिप करेंगे और दो फंदे बुनेंगे। अब दो दो फंदे आए और स्लिप करते गए। ये देखिए अब डिज़ाइन हमारा कितना सुंदर रेड में वाइट फ्लावर आया है, है ना। अब बेस वो रखिए जिसका फ्लावर दिखे आपको। अगर ग्रीन बनाना है तो ग्रीन बना सकते हैं, हमने उसमें ग्रीन दिखाया है ना डिज़ाइन में, तो आप ऐसे ग्रीन बना सकते हैं। अब आते हैं इसकी वाइट कलर में। जब वाइट कलर लगाएंगे तो हमें दो का एक करेंगे, जो हमने नीचे से थ्रेड निकाला, इसको पकड़ लेंगे और पीछे करेंगे और दो का एक करेंगे, ठीक है। फिर इन दो को बीच वाला फंदा है स्लिप किया हुआ, इसको दो को हम एक करेंगे, इसको पकड़ेंगे और पीछे को दो का एक करेंगे, ऐसे, ठीक है। ऐसे राजे बुनेंगे हम। फिर हम दो का एक करेंगे, इसको पकड़ेंगे और पीछे को दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, इसको पकड़ेंगे, पीछे को दो का एक करेंगे, दो का एक करेंगे, इस पीस को पकड़ लेंगे, पीछे को बुनेंगे और दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, इसको पकड़ेंगे, पीछे को दो का एक, और लास्ट में हमारा एक फंदा आएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे आएगा राजे, इधर भी एक है और लास्ट में एक। अब जो हमारी वाइट रॉन्ग साइड आती है, जो बेस बना बेस है हम हमारा नीचे का और जिसका फूल भी बनता है, वो ए वाली सिलाई हम पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। डिज़ाइन बहुत आसान है, थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है और बहुत प्यारा डिज़ाइन बनकर आएगा। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे आपने डिज़ाइन बनाना है, बन गया ना। तो जो हमने वो डिज़ाइन बनाया है, वो डिज़ाइन जो पिक डाली है वो थोड़ा सा हैवी कलर है, वाइट वाला जो लगाया ग्रीन है, हैवी है, तो उसमें ये नहीं दिखा होगा आपको, इसमें दिख रहा है। अब फिर हमने रेड कलर स्टार्ट करना है तो हम तीन फंदे बुन के करें, क्योंकि एक दो तीन फंदे बुन के इन दोनों के बीच में स्टार्ट करेंगे। एक बार स्टार्ट करके आपको बता देते हैं, क्योंकि हमारे व्यूअर्स कहते हैं कि एक बार स्टार्ट करा करके बता दीजिए कीजिए। दो जो हमने फर्स्ट में स्टार्ट किया था, तीन तीन फंदे सिंपल बुने। अब इसके बीच में हमने फंदा निकालना है और एक दो डबल करके, ठीक है। फिर आपने दो फंदे बुनने हैं, फिर अब नीचे भी निकाला था ना ऐसे ही, जहाँ से तो जहीं से निकालना है ऐसे, दो बार बुना, फिर दो फंदे बुने, फिर नीचे से डबल बुना, निकाल लिया, फिर दो बुने, फिर नीचे से निकाला फंदा। और जहाँ आप अंगूठा रख सकते हैं तभी आपका फंदा बाहर आएगा। फिर आप दो फंदे बुने और इसको नीचे से निकाल कर ले आइए और तीन फंदे लास्ट में सिंपल बुने। बस ऐसे बनाते हुए दो दो सिलाई, दो कलर की एक सिलाई, दो सिलाई, फिर दो कलर, एक कलर की दो सिलाई, एक कलर की दो सिलाई, तो ऐसा डिज़ाइन ये बनकर आपका आएगा। बहुत सुंदर लगता है बना हुआ डिज़ाइन। ठीक है फ्रेंड्स, राजे ऐसे आप बना सकते हैं। अब तो आपको मुश्किल नहीं आएगी क्योंकि हमने दोबारा से फिर डिज़ाइन को रिपीट किया है और हमारे जो बिगनर हैं वो इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। आपने ये देखना है कि जो कलर का फूल आना है, फूल, उसका बेस स्टार्ट करना है, ये फूल जो बनता है। और अगर आप जैसे वाइट में रेड फूल चाहते हैं तो आपने पहले रेड कलर को स्टार्ट करना है। रेड कलर स्टार्ट करेंगे तो वाइट, जैसे हमने वाइट कलर स्टार्ट किया है नीचे से दो सिलाई का, तो वाइट फूल आया है। अगर आप रेड कलर स्टार्ट करेंगे तो रेड फूल आएगा, वाइट में रेड। तो ऐसे आपने बनाते हुए जाना है। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा राजे। आप हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी कर सकते हैं। Thank.